मेरा nikkah हो चुका है मगर हम दोनों का राब्ता अच्छा नहीं है, चूँकि हमारे ख़ानदानों में इसको अच्छा नहीं समझा जाता। अगर लड़की से राब्ता नहीं करना तो शादी क्यों कर रहे हैं? ये मंगनी नहीं है, nikkah है। तो nikkah में तकरीबन 90% तो इसकी बीवी है, जब तक आप उसकी rukhsati नहीं कर देते तो वो 100% हो जाएगी। तो 90% में आप उसको बात भी नहीं करने देते, उसको बुरा भी समझते हैं। अगर ये बात करेगा तो घर में नक्कू बनेगा। अगर उससे इतनी ही मोहब्बत है और हर वक्त आपके वो ख्यालों पे छाई रहती है बादलों की तरह और अच्छे मौसमों की तरह और अच्छी खुशबुओं की तरह, तो फिर अल्लाह के बंदे उसकी ओनरशिप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, मैं हूं Akhter Abbas और नए व्लॉग के साथ हाज़िर। आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अक्टूबर की ये आखिरी शाम है, अभी कल अक्टूबर शुरू हुआ था और अब ख़त्म हो रहा है। ज़िंदगी के माह साल भी ऐसे इतनी ही बर्क रफ्तारी और इतनी ही तेज़ी के साथ हम खुद उम्र में कितनी जल्दी बढ़ते हैं। इवन हमारे बच्चे, हमारे दोस्त, दोस्तों के बच्चे, अजीज़ों के बच्चे, जब जब हम उनको देखते हैं तो इसी बर्क रफ्तारी के साथ बढ़ रहे होते हैं। ज़िंदगी के मामलात उनमें भी इतनी ही तेज़ी आ रही है। पहले जो चीज़ें समझ नहीं आती थी अब समझ आने लग गई। पहले जिन मसलों का हल नज़र नहीं आता था अब उनका हल हम सोचने लग गए हैं, उन पर गौर करने लग गए हैं और कहीं ना कहीं से वो हल निकल आता है। यानी ऐसा भी होता था कि 10-10, 20-20 साल लोग एक मसले के साथ जूझते रहते और उसमें से नहीं निकल पाते थे। मुझे ये इसलिए याद आया कि क्यू पी ने पूछा है, बल्कि पहले तो उन्होंने कहा कि सर आपसे अल्लाह राज़ी हो, ये बहुत खूबसूरत दुआ है, सर आपसे अल्लाह राज़ी हो, मैं आपका बड़ा फ़ैन हूँ। अब ये उन्होंने नहीं वाज़े किया कि सीलिंग फ़ैन है, पेडेस्टल फ़ैन है। आ, आपकी वीडियोस बहुत शौक़ से देखता हूँ, एक मसले से दो चार हूँ, प्लीज़ मेरी मदद कीजिए। मेरा nikkah हो चुका है मगर हम दोनों का राब्ता अच्छा नहीं है, चूँकि हमारे ख़ानदानों में इसको अच्छा नहीं समझा जाता। और मैंने उसको मोबाइल का तोहफ़ा दे दिया हुआ है, घर वालों का इल्म नहीं है, वो भी छुप कर इस्तेमाल करती है। क्या करूं, हर वक्त उसी के बारे में सोचता रहता हूँ, वो इतनी और शर्मीली और घबरीली क्यों है। अब इसमें मसले कई सारे हैं, वो मसला नहीं है जो ये कह रहे हैं। यानी ख़ुद क्यू पी साहब ना तो शर्मीले हैं ना घबरीले हैं। अब सोचें कि पूरे घर का एक माहौल है और वो नहीं चाहते कि लड़की से राब्ता हो। वैसे बाय the way, अगर लड़की से राब्ता नहीं करना फिर शादी क्यों कर रहे हैं? ये मंगनी नहीं है, निकाह है। तो निकाह में तकरीबन 90 परसेंट तो इसकी बीवी है, जब तक आप उसकी rukhsati नहीं कर देते तो वो हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। तो 90 परसेंट में आप उसको बात भी नहीं करने देते, उसको बुरा भी समझते हैं। अगर ये बात करेगा तो घर में नक्कू बनेगा। पर साथ एक सोच, पर साथ एक सोच का भी पता चलता है कि इनके घर वालों के यहाँ कोई सोच नॉर्मल नहीं है। यानी जो अब इतनी सख्ती कर रहे हैं, जब कल वो बेचारी आ जाएगी तो इसके साथ बैठ भी नहीं सकेगी, इसके साथ खड़ी भी नहीं हो सकेगी, कहीं जा भी नहीं सकेगी कि बुरा लगता है। यानी बुरा लगता है कि डेफिनेशन में ये नहीं है कि कोई दीन को बुरा लगता है, मज़हब को बुरा लगता है, मुल्क को बुरा लगता है। ये कहने वाले का अपना छोटा सा पिद्दा सा दिल होता है, उसको बुरा लग रहा होता है और वो उस बुरे लगने को सब पे फैला देता है। तो अब इस रिश्ते में आप लोगों ने जो मिलजुल के चोरी का एलिमेंट शामिल किया है कि लोग आम दोस्तियों में, आम ताल्लुक में सबके सामने सलाम दुआ कर रहे होते हैं, फ़ोन आ रहा होता है, ले रहे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं, और आप अपनी ज़िंदगी का आगाज़ कैसे कर रहे हो एक जाली और चोर चोरी के साथ। ये ठीक नहीं है और इसमें कसूर उस बच्ची का बिल्कुल नहीं है। उसे शर्मीला और घबरीला होना चाहिए। मुमकिन है आपके वो ख़ानदान को जानती हो और मुमकिन है मोहतात हो, लेकिन आपको अगर उसे इतनी ही मोहब्बत है और हर वक्त आपके वो ख्यालों पे छाई रहती है बादलों की तरह और अच्छे मौसमों की तरह और अच्छी खुशबुओं की तरह, तो फिर अल्लाह के बंदे उसकी ओनरशिप भी लो। उसको घर जाया करें, जाके वहाँ मिल लिया करें और इस तौर पे जब फ़ोन करना हो तो घर वालों के सामने किया। और इसमें अगर किसको तकलीफ़ है, निकाह आपके साथ हुआ ना, तो आप अगर अब उसकी जिम्मेदारी नहीं ले सकते, अब उसको ओन नहीं कर सकते, यानी अब घर में कोई क्या कहेगा कि इससे लड़कियों की तरबियत ख़राब हो जाएगी या लड़कियों का ईमान ख़राब हो जाएगा। यानी ये ऐसा अहमकाना जुमला है जो मुतवस्सत या लोअर मिडिल क्लास में बाज़ वक्त सुनने को मिलता है। ये ठीक नहीं है। आप जानबूझ के एक गलत रास्ता खोल रहे होते हो चोरी का। तो अगर जो सीधा स्वभाव रास्ता है वो खुला रहे तो वो कहते हैं I can not stop thinking ना, आप रुको, सोचते रहो, आपकी बीवी है वो, आपकी ज़िंदगी है, आपकी ख्यालात का वो हिस्सा है, आप जितना मर्जी सोचें उसके बारे में सोचने में कोई गुनाह नहीं है, उसके बारे में सोचने में कुछ बुरा नहीं है। लेकिन अगर आप नहीं सोचते तो बुरा है, अगर आप उसके साथ उसको कैरी नहीं करते तो बुरा है, और अगर आप घर वालों के सामने उसकी जिम्मेदारी नहीं लेते।
जितने लड़कों को भी पढ़े लिखे हैं, कम पढ़े लिखे, ज़्यादा पढ़े लिखे, जिनको शौक़ है शादियों का, तो साथ उनको ज़िम्मेदारियाँ भी लेनी चाहिए। अच्छा ख़वातीन हज़रात, एक छोटी सी गुजारिश ये थी कि चूँकि हमने नई जगह ऑफिस शिफ्ट किया है तो हमारी मैच मुबारक की टीम में हम नया इजाफ़ा करना चाहते हैं। तो लाहौर में ख़ास तौर पे Bahria town, L D avenue one, Ajmer town या शेरशाह, अगर इस इलाके से आ, कुछ ख़वातीन हों जो पढ़ी लिखी हों, समझदार हों और शादीशुदा या अपने घर में जो बड़ी हैं वो भी राब्ता कर सकती हैं। उनको हमने मैच मुबारक का काम सिखाना भी है ताकि वो संभालें। इसी तौर पे हमें इसी इलाके में अपने ऑफिस के लिए एडिटिंग के लिए एक असिस्टेंट भी चाहिए जो मुनासिब पढ़ा लिखा हो लेकिन सोशल मीडिया की मार्केटिंग और इसको जानता हो। तो zero three hundred nine four six eight seven four six पर राब्ता कर लीजिए। एक बच्ची ने पूछा, बल्कि एक साहब सगीर साहब ने पूछा कि मुझे आपकी किताबें मंगवानी है। बेटा ये बहुत मुश्किल काम है, दुनिया में ये मुश्किल किस में पड़ जाओगे। जहाँ कहीं किताब का जिक्र होता है, लाइक पिछले दिनों हमने बेनियाजी में लुटने का दर्द का जिक्र किया था, तो इसके नीचे पब्लिशर का नाम होता है। लाइक ये किताब या मेरी बहुत सारी किताबें इस्लामिक पब्लिकेशन ने छापी हैं। इनका फ़ोन नंबर नोट कर लें, zero four two three five two five two five zero one और ज़ीरो टू, और इसी तौर पे zero three double two four six seven three seven three one. आप इन्हें व्हाट्सएप करके वहाँ से लाइक ये जो मौजू इस ये वाली है जो सीरीज़, इसमें दो किताबें हैं, अल्लाह जी को मेरा सलाम कहना और बेनियाजी में लुटने का दर्द। ये दोनों मेरे दिल के बहुत करीब हैं, बहुत खूबसूरत वेकअप सीरीज़ है। इसी तौर पे दिल पे दस्तक, वैसे तो वो शाया की है मंशूरात ने, पर वो भी आप इस्लामिक पब्लिकेशन से मंगवा सकते हैं। मिट्टू है, ड्रैगन की वापसी है, आदाब ज़िंदगी के है, विनिंग लाइन पे कौन पहुंचाता है, ये सारी आप इनसे मंगवा सकते हैं। और न काबिल रश्क टीचर है, मिसाली उस्ताद है, पंद्रह पहलू, और इसी तौर पे छः आदतें हैं, छः महारतें हैं, छः खूबियाँ, ये सारी आप इस्लामिक पब्लिकेशन से मंगवा सकते हैं। Akhter Abbas को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम।